सब्सक्राइब करें हमारे स्वस्तिक ज्यान और हेल्थ जीवन चनल को और सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पे क्लिक करें नमस्कार दोस्तों आज मैं आपके लिए बहुत स्पेशल चीज लेके आया हूँ जी हाँ जन्मास्टमी पर आप पड़े भगवान की श्री कुष्णे की जन्म का था आपका जीवन हो जाएगा तर-तर आपके जीवन की हर समस्या दूर हो जाएगी दोस्तों भाद्र प्रत प्रुष्ण को श्रीकृष्ण जन्मास्टमी कहते हैं क्योंकि यह दिन भगवान श्रीकृष्ण का जन्मा दिवस माना जाता है। इस तीथी को घंगोर अंधेरी आधी रात को रोहिनी नक्षत्र में मतुरा के कारगार में वसीदेव की पतनी देवगी के घर बसे भगवान श्रीकुष्ण ने जन्म लिया। यहती थी उस शुब घड़ी की याद दिलाती है और सारे देश में बड़ी धुबधाम से मनाई जाती है। दोस्तो जन्मास्वी के दिन भगवान श्रीकुष्ण की जन्म संबंदी कथा भी सुनते सुनाते हैं जो इस प्रकार है। दौपर यूग में बोजवंशी राजा उग्रसेन मतुरा में राज्जी करता था। उसके आततिये पूतर कंस ने उसे गद्धी से उतार दिया और सव्य मतुरा का राजा बन बेठा। कंस की एक बेढ़ भेहन देवकी थी जिसका विवा वस्यदेव नमक यदुवंशी सरदार से हुआ था। एक समय कंस अपनी भेहन देवकी को उसके ससुराल पहुचाने जा रहा था। रास्ते में आकर श्वानी हुई हे कंस जिस देवकी को तु बड़े प्रेम से ले जा र देवकी को मानने के लिए उद्धत हुआ। तब देवकी ने उससे विन्य पुर्वक कहा मेरे गर्व में जो संतान होगी उसे में तुम्हारे सामने ला दूंगी। बहुनोई को मानने से क्या लाब है। कंस ने देवकी की बात मान ली और मतुरा वापस चला गया। उसने वसिदेव देवकी को कारगरह में डाल लिया। वसिदेव देवकी की एक एक करके साथ बच्चे हुए और सातों को जर्म लेते ही कंस ने मार डाला। अब आठवा बच्चा होने वाला था। कारगर में उन पड़े कड़े पहरे बेठा दिये गए। उस समय नंद की पतनी यशुदा को भी बच्चा होने वाला था। उन्होंने वसिदेव देवकी के दुखी जीवन को देखके आठवे बच्चे की रक्षा का उपाय रचा। जिस समय वसिदेव देवकी की पूतर पेदा हुआ। उसी समय संयोग से यशुदा के गर्व से एक कन्या का जन्व हु दोनों भगवान के चर्णों में गिर पड़े तब भगवान उनसे का अब में पूना नौजा शिशु का रूप धरन कर लेता हूं तुम मुझे इसी समय अपने मिंत्र नंद जी के घर वरंदावन में भेज आओ और उन्हें यहां जो कन्या जन्मी है उसे लाकर कंसे के हव दे देगी उस समय नौजा शिशु रूप श्री कुष्ण को सूप में रखकर कारग्रह से निकल पड़े और नंद जी के घर पोचे वहां उन्हें नौजा शिशु को यसुदा के साथ सुला दिया और कन्या को लेकर मथुरा आ गए कारग्रह के फाटक पूरवत बंद हो ग मुझे मानने से क्या होगा तुझे मानने वाला तो रंदावन में जा पोचा वो जल्दी तेरे पापों का दंड देगा यही है जर्मकृष्ण की कथा तो दोस्तों मैं आशा करते हूँ आपको यह कथा अच्छी लगी होगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भू इस कथा को जार से जादा शेयर कीजिए कमेंट कीजिए अगर अच्छा लगा धन्यवाद दोस्तों